हाय दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। दोस्तों, आपने yakshini के बारे में तो सुना होगा। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कामेश्वरी yakshini के बारे में। आज हम आपको इस yakshini के बारे में बताएंगे और इसका साधना मंत्र कैसे किया जाता है इसके बारे में भी जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। कामेश्वरी yakshini साधना। कामेश्वरी yakshini की अपनी खास बात होती है और हर yakshini के पास कुछ खास होता है। जैसे कि सुर सुंदरी yakshini सुंदरता की देवी होती है। यदि कोई उनकी साधना करता है तो वह सबसे पहले साधक को सौंदर्य प्रदान करती है। इसी प्रकार से कामेश्वरी yakshini के बारे में यह कहा जाता है कि यह सदैव चंचल रहने वाली होती है, मतलब मन के समान होती है। यह देखने में बहुत अधिक मादक होती है, जैसा कि आप अक्सर फिल्मों के अंदर देखते हैं। यह हर क्षण साधक को मनोरंजन प्रदान करती है। इसके अलावा यह साधक को पौरुष भी प्रदान करती है, तो साधक को पत्नी सुख भी देती है। कामेश्वरी yakshini का स्वरूप। कामेश्वरी yakshini के बारे में यह बताया जाता है कि यह देखने में काफ़ी सुंदर होती है और यह चंद्रमा के समान काफ़ी उज्जवल होती है। यह हंस की सवारी करती है और इसके साथ साथ दो महिलाएं और होती है जो कि पंखे से हवा झुलाती हैं। सभी स्त्री पीताम्बर रंग की साड़ी में होती है। yakshini के बारे में यह कहा जाता है कि वह गुलाबी रंग की पोशाक पहने रहती है। इस साधना को शुक्रवार की रात को शुरू करना होगा और जप का स्थान पूरी तरह से एकांत होना चाहिए। वैसे तो आप इस देवी की साधना को पूजा स्थल पर भी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर यह आपको प्रत्यक्ष दर्शन नहीं देगी, लेकिन सिद्ध होने पर आपके कामों को पूरा करेगी। यदि आप एकांत के अंदर साधना करते हैं तो देवी आपके समान प्रत्यक्ष हो जाएगी। कामेश्वरी yakshini साधना विधि। कामेश्वरी yakshini साधना विधि अलग-अलग गुरु अलग-अलग प्रकार से बताते हैं और आप इस बारे में अपने गुरु से पूछ सकते हैं। और जो साधक सामान्य ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं वे विधियों को पढ़ सकते हैं। कामेश्वरी yakshini को किसी भी वट वृक्ष के नीचे चंदन के मंडल से देवी की पूजा करनी चाहिए और उसके बाद नीचे दिए गए मंत्र का तीन हजार बार जप करना होता है और यह तीन सप्ताह तक करना होता है। ऐसा करने से yakshini साधक से प्रसन्न हो जाती है और उसे उचित वर प्रदान करती है। इसके अलावा एक दूसरी विधि के अंदर यह बताया गया है कि इसकी साधना किसी भी गूलर के पेड़ के नीचे बैठकर करनी चाहिए। घी का चौमुखा दीपक जलाकर साधक को उस दीपक को बिना पलक झपकाए देखना होता है और मंत्र जाप करना होता है। आप लाल, पीला और सफ़ेद आसन ले सकते हैं और मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए और आप कामेश्वरी देवी की साधना यंत्र लेकर ही करें।
ऐसा करने से अनुभव जल्दी होता है। यह साधना 21 दिन की होती है। कामेश्वरी का मतलब कामना को पूर्ण करना। कामेश्वरी योगिनी की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह साधक के मन की कामनाओं की पूर्ति करती है। मतलब कि ऐसा माना जाता है कि इससे कोई वरदान मांगने की आवश्यकता नहीं होती है। यह अपने आप ही अपने साधक की सभी इच्छाओं को पूर्ण कर देती है। कामेश्वरी की साधना के फायदे। दोस्तों, कामेश्वरी देवी की साधना करने के कई सारे फायदे होते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह साधना करने से मन शांत रहता है और बुढ़ापे का असर कम हो जाता है। आपके विचारों के अंदर आकर्षण शक्ति बढ़ जाती है। इसके अलावा आपके घर के अंदर झगड़े हो रहे हैं तो वह भी कम हो जाते हैं। कुल मिलाकर आपको भौतिक और अभौतिक दोनों ही प्रकार के सुख मिल जाते हैं।
एक आम कामेश्वरी की साधना का तरीका है कि अपने सामने किसी कागज़ के ऊपर नीचे दिए गए मंत्र को पांच बार लाल पेन से लिखें और अपने आज्ञा चक्र पर ध्यान दें और इस मंत्र को माला नौ दिन तक करें और उसके बाद किसी कन्या को फलदान करें और इस कागज़ को लाल कपड़े के अंदर पहना जा सकता है। कुछ ही दिनों के अंदर आप इसके प्रभाव को देखकर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। ओम ही कामेश्वरी योगिनी आदिशक्ति रूपनी मम दे चैतन्य चैतन्य स्वाहा। रात में आती है कामेश्वरी यक्षिणी। दोस्तों, कामेश्वरी यक्षिणी के बारे में यह कहा जाता है कि यदि आप इसको एक बार पूरी तरह से सिद्ध कर लेते हैं तो उसके बाद आप इसको रात को भी बुला सकते हैं और आप इसके साथ वार्तालाप भी कर सकते हैं। किस रूप में सिद्ध कर सकते हैं कामेश्वरी यक्षिणी को? दोस्तों, कामेश्वरी यक्षिणी को आप कई रूपों के अंदर सिद्ध कर सकते हैं। आप इसको माता के रूप में सिद्ध कर सकते हैं तो यह आपके हर प्रकार की समस्या का समाधान करेगी। इसके अलावा आप इसको एक सखा के रूप में भी सिद्ध कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसको प्रेमिका के रूप में भी सिद्ध कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कामेश्वरी यक्षिणी के बारे में पूरी जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको आगे भी ऐसी ही वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.